राजधानी दिल्ली में एक बारिश के बाद ऐसा जाम लगा कि लोग बसों से, गाड़ियों से उतरकर अब पैदल ही अपने ऑफिस की तरफ जा रहे हैं।
सारी दिल्ली डूब गई है, बारिश आ जाए पब्लिक तब परेशान, गर्मी हो जाए तब परेशान।
बिल्कुल डूब गई है दिल्ली, बिल्कुल डूब गई है।
आग के दरिया से डूब के जाने की कहावत तो आपने सुनी होगी, लेकिन यहाँ तो सड़कें ही दरिया हैं, जहां से या तो आपको तैरकर या डूब कर जाना पड़ेगा। जी हां, दिल्ली में शुक्रवार सुबह ही तेज बारिश के बाद कई जगह जलभराव की स्थिति देखने को मिल रही है। पिछले कई दिनों से पानी की कमी से जूझ रही दिल्ली में अब पानी की वजह से ही समस्या खड़ी होती दिख रही है। दरअसल बारिश से कई इलाकों में पानी जमा हो गया है। दिल्ली की सड़कें पहली बारिश में ही पानी से लबालब हो गई हैं। इतना ही नहीं, जलसंकट को लेकर धरने पर बैठने वाली दिल्ली की जल मंत्री आतिशी के घर के बाहर पानी भर गया है। दरअसल दिल्ली और एनसीआर की बारिश ने तो आज हद ही कर दी। बारिश इतनी हुई कि इसने अठासी सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब हाल ये हो गया है कि सड़कों पर पानी भरा है, लोग ट्रैफिक जाम में फंसे हुए हैं, मोहल्ले और बस्तियां सब डूबी डूबी नजर आ रही हैं। हर जगह जाम जाम त्राहिमाम वाली स्थिति है। सुबह सुबह बारिश के बाद दिल्ली एनसीआर जाम से जूझता दिखा, लोग पानी में फंसे हुए नजर आए। हालांकि बादलों का लंबा इंतजार भी किया है, लेकिन जिस तरह से बादल बरसे हैं, लोग यही कह रहे हैं कि बादलों ने तो हद ही कर दी। दिल्ली में बारिश आने के बाद बने हालातों की इन तस्वीरों को देखिए। ये तस्वीरें बता रही हैं कि बादलों ने दिल्ली में कैसे जबरदस्त एंट्री की है।
राजधानी दिल्ली में एक बारिश के बाद ऐसा जाम लगा कि लोग बसों से, गाड़ियों से उतरकर अब पैदल ही अपने ऑफिस की तरफ जा रहे हैं। ये आप रास्ता देखें, ये I T O की तरफ जाने वाला रास्ता और आपको बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर पैदल आते हुए नजर आएंगे। और ये वो लोग हैं जो इन डी टी सी की बसों में सवार थे, लेकिन अगर आप बसें देखें तो ज़्यादातर जो बसें हैं वो पूरी तरह से खाली हो गई हैं और लोग पैदल निकल कर जा रहे हैं, क्योंकि तकरीबन एक घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है जो इस सड़क पर जाम निकला। और ऐसे में जिन लोगों को दफ्तर वक्त से पहुंचना है वो ये चाहते हैं कि वो समय से ऑफिस पहुंच जाएं और यही वजह है कि लोग अब यहाँ से पैदल निकल कर जाते हुए नजर आ रहे हैं। और लोगों के लिए मुश्किलें कम होने का नाम नहीं लेती हैं। गर्मी है तो पानी नहीं मिल रहा है और एक बारिश हो रही है तो सड़कें जो हैं पूरी तरह से पानी से लबालब हैं और लोग लगातार अब यहाँ से जो है पैदल निकलते हुए नजर आ रहे हैं। लोगों से ही बात कर लेते हैं, पैदल आप लोग क्यों जा रहे हैं?
जाम लगा हुआ है।
बस बसों से उतर गए, दफ्तर पहुंचना, ऑटो छोड़ दिया।
ऑटो था, ऑटो छोड़ करके पैदल।
और भी लोग हैं, बाबा पैदल काहे जा रहे?
बस ही बंद हो गई, आगे रास्ता पानी भरा हुआ बता रहे।
पानी भरा हुआ है। पैदल जा रहे हैं भाई साहब?
हाँ जी सर, पैदल जा रहे हैं।
पैदल जा रहे हैं। तो लोग देखिए, जो लोग टिके हुए हैं वो टिके हुए हैं, लेकिन ज्यादातर लोग अपनी ऑटो, गाड़ियां, बस जो हैं उनसे उतर कर जा रहे हैं, क्योंकि I T O पर जल भरा हुआ है। और I T O वो हिस्सा है जो कि देश की राजधानी का हिस्सा है, लेकिन वहां पानी इस कदर भरता है जैसे मानो कभी सीवर और नालियां साफ ही ना हुई हों। और लोग इसी तरह से लगातार जो है वो पैदल जाते हुए यहाँ से नजर आ रहे हैं। भाई साहब पैदल कहाँ है? पैदल ही जाना पड़ रहा है।
आज क्या करें, पानी इतना भरा गया,
पैदल ही जाना पड़ रहा है, पैदल ही तो बस में जाम में खड़े खड़े बीस पच्चीस मिनट हो गए।
हाँ, देर हो रही काम पे।
और अभी हमको अरे काम पे दस बज गई, नौ बजे जाने वाले हम।
सारी दिल्ली डुबा दी आपने, बताओ सारी दिल्ली डूब गई है।
दिल्ली डुबा पानी बिल्कुल
बारिश आ जाए पब्लिक तब परेशान, गर्मी हो जाए तब परेशान, पीने का पानी नहीं है, हरियाणा ने छोड़ दिया, बारिश भर गई बोला हरियाणा ने छोड़ दिया, तो क्या मतलब कोई ऐसा नहीं।
तो, तो पीने पानी नहीं, हाँ, दिल्ली में राजधानी जैसा कोई,
दिल्ली में राजधानी जैसा माहौल है, इसे तो गांव अच्छे हैं, गांव में कम से कम ये समस्या तो नहीं है।
हाँ, ये समस्या नहीं है। सही बात है। देखिए लोग परेशान हैं, लगातार आ रहे हैं, लोगों की समस्या का कोई अंत जो है दिल्ली में नजर नहीं आता है। और जाहिर तौर पर गर्मी पड़ जाए तो पीने के पानी की कमी, और एक बारिश हो जाए तो लबालब दिल्ली। देखिए जी बता,
बिल्कुल डूब गई है दिल्ली, बिल्कुल डूब गई है।
अभी तो पीने का पानी नहीं था, अब एक ही बारिश में दिल्ली जो है डूबी हुई नजर आ रही है। तो लोग देखिए बड़ी संख्या में लगातार चलते हुए अपने गंतव्य की ओर जा रहे हैं। लेकिन फिलहाल स्थिति यही है कि सभी दावों की पोल हर साल दिल्ली में खुलती है, हर साल यही बातें होती हैं, लेकिन कुछ बदला हुआ नजर नहीं आता है।
वहीं एक तरफ तो दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal दिल्ली को पेरिस बनाने का दावा करते हैं, तो दूसरी तरफ दिल्ली को पेरिस समझने वाले या ऐसा सपना भी देखने वालों को इन तस्वीरों को जरा गौर से देखना चाहिए। शराब घोटाले के आरोप में जेल में बंद arvindkejriwal को भी ये तस्वीरें जरूर देखनी चाहिए। दिल्ली वालों की मुसीबतें कैसे कम नहीं हो पा रही हैं। बीते चौबीस घंटे में ही उससे लगभग तीन गुना बारिश से लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सुबह ऑफिस और काम पर जाने वालों को जाम और जल भराव से जूझना पड़ा। ऐसे में राजधानी दिल्ली में monsoon की एंट्री से पहले गर्मी और उमस लोगों को सता रही थी, लेकिन अब भारी बारिश की वजह से परेशानी खड़ी हो रही है। बारिश से जगह जगह जल जमाव भी हो गया है। ऐसे में दिल्ली सरकार के तमाम दावों और वादों की पोल भी एक बारिश में धुलती दिख रही है। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।